Hello learners, welcome to my YouTube channel To The Point Learning. आज मैं आपके साथ क्लास ट्वेल्थ में बिजनेस स्टडी का चैप्टर एट जो कि है Controlling, उसे डिस्कस करने जा रही हूँ। और इस वीडियो में मैं आपसे इस चैप्टर के चैप्टर का शॉर्ट समरी डिस्कस करूंगी। तो इस एक वीडियो में आपको Controlling चैप्टर के सारे कॉन्सेप्ट जो हैं वो क्लियर करने की कोशिश करूंगी और साथ ही साथ इसी तरह के मैंने बाकी वीडियोस भी बनाए हैं from chapter twelve to chapter nine, तो उन वीडियोस के भी समरी हैं जिसके जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आप वहां से वो वीडियो जरूर देखिएगा ताकि एक स्मॉल रिकैप जो है, एक वन शॉट रिवीजन जो है वो आपका हो सके आपके एग्जाम्स के लिए जो कि आपके फेब्रवरी में शुरू हो रहे हैं। सो स्टार्ट करते हैं हम चैप्टर Controlling से कि इसका मीनिंग क्या है और इसके इंपॉर्टेंस वगैरह। इसके अलावा भी अगर आपको आ, किसी भी टॉपिक से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आप वीडियोस वगैरह मेरे चैनल पे देख सकते हैं। केवल बिजनेस स्टडी नहीं, फिजिकल एजुकेशन के भी टॉपिक वाइज वीडियो और रिविजन्स वगैरह मैं वहां कराती रहती हूँ, तो आप उन उस प्लेलिस्ट में जाकर भी वहां videos subject wise, topic wise और अपने पर्टिकुलर जो भी आपको डाउट है उस हिसाब से आप वहां वीडियोस देख सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं Controlling चैप्टर बिना कोई किसी टाइम को वेस्ट किए। तो सबसे पहले आते हैं Controlling का मीनिंग क्या होता है। Controlling का मतलब होता है ये एक फंक्शन है मैनेजमेंट का। अगर आपको आपने अच्छे से पढ़ा है, जो कि I hope अब तक आपने पढ़ लिया होगा बिजनेस स्टडी को अच्छे से, तो फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट हमारे होते हैं जो कि होते हैं फाइव फंक्शंस, और वो फाइव फंक्शंस होते हैं आपके planning, organising, staffing, directing and last one is controlling. तो ये पांच फंक्शन जो होते हैं मैनेजमेंट के, इनमें लास्ट स्टेप जो होता है वो होता है Controlling का स्टेप। यानी अगर आप मैनेजमेंट का वर्क कर रहे हैं तो उसमें Controlling लास्ट स्टेप होता है, लास्ट फंक्शन होता है जो आप मैनेजमेंट में परफॉर्म करते हैं। अब इसका मतलब क्या हो जाता है, controlling is a process of management, एक ऐसा प्रोसेस है मैनेजमेंट का या ऐसा फंक्शन है मैनेजमेंट का in which you determine the you compare the planned performance with the actual performance. आप प्लान परफॉर्मेंस को एक्चुअल परफॉर्मेंस से कंपेयर करते हो, उसके बाद आप कंपेयर uh, करने के बाद जो भी मिस्टेक होती है उन्हें फाइंड आउट करते हो और फाइंड आउट करने के बाद उन्हें रेक्टिफाई करते हैं, यानी करेक्शन करते हैं उन मिस्टेक्स का, और वो दोबारा रीअकर ना हो ये भी इंश्योर करते हैं। तो इस पूरे जितना आपका ये पूरा प्रोसेस है इसे हम क्या कहते हैं, Controlling कहते हैं। तो ये आपका Controlling का एक जो मीनिंग होता है। अब ध्यान दीजिए कि Controlling में आपके प्रोसेस आते हैं। अगर आपको प्रोसेस याद है तो आपको मीनिंग में दिक्कत नहीं होगी, और एट द सेम टाइम अगर आपको ये पांचों फंक्शंस के मीनिंग याद हैं तो इनके प्रोसेस याद करने में आपको दिक्कत नहीं होगी। जैसे अभी मैंने आपको मीनिंग बताया, अब उस मीनिंग को जरा हम अगर प्रोसेस में कन्वर्ट कर दें तो कुछ इस तरीके से हमारा प्रोसेस होगा कि आप क्या करते हैं, सबसे पहले आप करते हैं comparing actual performance with plan performance. आप जो परफॉर्मेंस कर रहे हैं, यानी जो एक लेबर काम कर रहा है या एक स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस इसको हम लिख दें, एक्चुअल परफॉर्मेंस को स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस से कंपेयर करना। सपोज एक ऑर्गेनाइजेशन में एक, एक वर्कर अगर वर्क कर रहा है या आपकी पूरी प्रोडक्शन यूनिट वर्क कर रही है, तो उस केस में आपने जो उन्हें एक्चुअल परफॉर्मेंस दी है या एक्चुअल काम दिया है उसे कंपेयर किया जाता है स्टैंडर्ड यानी कि प्लान्ड परफॉर्मेंस से। यानी आपने प्लान क्या कर रखा था उससे आप कंपेयर करते हैं कि एक्चुअल परफॉर्मेंस कहाँ तक पहुंचा। तो ये हो गया इसका पहला स्टेप, या मैं कहूं कि पहला मीनिंग। दूसरा हो जाता है आपका कंपेयरिंग के बाद आप करते हैं फाइंडिंग डेविएशंस। अगर एक्चुअल परफॉर्मेंस और प्लान परफॉर्मेंस में कुछ गड़बड़ आ रही है, या हम कहें फाइंडिंग मिस्टेक्स, ये भी हम कह सकते हैं, तो मिस्टेक्स वगैरह या गलती जो है जिसकी वजह से स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस अचीव नहीं हो सका, तो उन डेविएशंस, उन कमियों को फाइंड आउट करना। उसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट स्टेप स्टेप होता है रेक्टिफाई इट, यानी कि इन्हीं डेविएशंस को रेक्टिफाई करना, इनको करेक्ट करना, इनको सुधारना। और उसके बाद होता है फीडबैक कह लीजिए, या to ensure it will not reoccur, और ये ध्यान देना कि ये गलतियां दोबारा रिपीट ना हो। तो ये चीज क्या हो गई आपकी, ये Controlling कहलाता है। अब अगर आपको ये याद है तो आपको Controlling का मीनिंग भी याद है और साथ ही साथ Controlling के जो प्रोसेस हैं वो भी याद है। इसीलिए दोनों में से कोई भी एक चीज आप याद कर लीजिए तो दूसरे का आंसर आराम से आप दे पाएंगे। So this is what the meaning of controlling. अब हम आते हैं इसके फीचर्स पे। फीचर्स यानी कैरेक्टरिस्टिक्स। तो Controlling का पहला कैरेक्टरिस्टिक्स है गोल ओरिएंटेड प्रोसेस। बिल्कुल जब हम Controlling करते हैं तो उसमें हमारा मेन, अगर आप ध्यान दें तो अभी मैंने आपको बताया कि आप एक्चुअल परफॉर्मेंस को स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस से कंपेयर करते हैं, और उस स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस का ही अगर मैं कहूं दूसरा नाम क्या है तो दूसरा नाम है गोल।
एक कंपनी का गोल क्या है? आप Controlling कर रहे हैं तो उसमें मेन काम ये होगा कि आपकी पूरी Controlling, यानी आप किसी भी चीज को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं या फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट Controlling का कर रहे हैं, तो वो एक गोल ओरिएंटेड प्रोसेस होगा। किसी ना किसी स्टैंडर्ड को आपने बना रखा होगा, सेट कर रखा होगा और उससे ही आप कंपैरिजन कर रहे हैं। तो ये गोल ओरिएंटेड प्रोसेस ही होता है। Controlling किया ही इसलिए जाता है कि आपके दिमाग में कोई ना कोई एक गोल है, कोई ना कोई एक प्लान है जिससे, जिसको देखकर आप कंपेयर कर रहे हैं कि हम कितना अचीव कर पाए। दूसरा आते हैं परवेसिव। परवेसिव मतलब यूनिवर्सल, यानी कि हर जगह Controlling परफॉर्म होता है और हर लेवल पे परफॉर्म होता है। हर लेवल से मेरा मतलब है तीन लेवल होते हैं एक मैनेजमेंट में, टॉप, मिडिल एंड लोअर। तो तीनों ही लेवल पे आपका Controlling फंक्शन किया जाता है। हर कोई अपने लेवल से, हर कोई अपने स्टैंडर्ड से कंपेयर करता ही है, Controlling का फंक्शन करता है, इसलिए इसे हम परवेसिव कहते हैं। अगर कोई भी इवेंट हो रहा है, कोई भी काम हो रहा है, तो उस काम को बिल्कुल कंपेयर किया ही जाता है, उसमें गलतियां फाइंड आउट की जाती हैं और उसके बाद उसमें करेक्शंस भी किए जाते हैं। तो इसीलिए Controlling को हम परवेसिव कहते हैं, यानी यूनिवर्सल कहते हैं। नेक्स्ट है कंटिन्यूअस, ऑनगोइंग प्रोसेस है, लगातार होने वाला काम होता है Controlling. अगर लगा, इसको ऐसे समझिए कि Controlling आप जो करते हैं उसमें आप लगातार क्या करते हैं, आप परफॉर्मेंस को कंपेयर करते हैं, उसके बाद गलतियां निकलती हैं उसे सही करते हैं, सही करने के बाद दोबारा रियकर ना हो ये आप देखते हैं। इस देखने में फिर से आप क्या करने लग जाते हैं, फिर से आप आखिर काम को कंपेयर ही कर रहे हैं और कंपेयर करने के बाद फिर से वही गलतियां निकालना, डेविएशंस निकालना, उसे सुधारना, ये सारा प्रोसेस जो है ये कंटिन्यूअस चलता रहता है। एक बिजनेस में Controlling फंक्शन आप तब तक करते हैं जब तक कंपनी का एंड नहीं हो जाता, तो इसे हम कंटिन्यूअस यानी ऑन गोइंग प्रोसेस कहते हैं। नेक्स्ट आते हैं both backward as well as forward looking. Controlling function जो होता है वो हमारा बैकवर्ड लुकिंग भी होता है और फॉरवर्ड लुकिंग भी होता है। बैकवर्ड लुकिंग का मतलब हो जाता है जब हम Controlling करते हैं तो हम पीछे की ओर भी देखते हैं और आगे की ओर यानी फॉरवर्ड लुकिंग भी करते हैं। किस तरीके से? Controlling में सबसे पहला काम आप क्या करते हैं, comparing actual performance with planned performance. तो यहाँ पे आप क्या करते हैं, जब आप प्लान्ड परफॉर्मेंस से कंपेयर कर रहे हैं तो ये चीज क्या हो गई, आपने जो प्लानिंग की थी पहले, प्लानिंग जाहिर सी बात है आपने पहले ही की होगी, प्लानिंग जो आपने की थी उससे आप कंपेयर करते हो कि आज आपने कहाँ तक गोल अचीव किया। ये चीज क्या हो गई, आपने पीछे मुड़ के देखा अपने प्लान को और तब आपने कंपेयरिंग की। ये चीज क्या हो गई, बोथ बैकवर्ड लुकिंग, यानी ये आप पीछे की ओर देख रहे हो, अपने प्लान को देख रहे हो और उससे कंपेयर कर रहे हो। फॉरवर्ड लुकिंग क्या हो गया, फॉरवर्ड लुकिंग हो गया कि आगे चल के वो मिस्टेक दोबारा अराइज ना हो और आगे चल के इंश्योर करना कि जो रेक्टिफिकेशन आपने किया है उस हिसाब से लगातार उसका फीडबैक लेते रहना। ये चीज क्या हो गया, ये हो गया फॉरवर्ड लुकिंग। तो इसीलिए हम Controlling को बैकवर्ड और फॉरवर्ड दोनों ही मानते हैं कि हम Controlling अगर कर रहे हैं तो हम अपने पास्ट को भी देख रहे हैं और Controlling हम कर किस लिए रहे हैं कि फ्यूचर में वो गलती रिपीट ना हो, तो वो चीज क्या हो गया, फॉरवर्ड लुकिंग।
तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फीचर हो गए आपके Controlling के। देन आते हैं हम इसी के साथ साथ इसकी इंपॉर्टेंस पे कि Controlling करना जरूरी क्यों होता है। तो पहला आ जाइए help in accomplishing organisational goal. बिल्कुल अगर एक ऑर्गेनाइजेशन अपने, आ, अपने मैनेजमेंट में Controlling का काम करेगी ही नहीं तो उस हिसाब से फिर वो अपने गोल को कभी अचीव नहीं कर सकती। अगर आप सपोज, अ, अगर लग, आ, फॉर एग्जाम्पल आप ट्वेल्थ क्लास में पढ़ रहे हैं, आप ट्वेल्थ क्लास में आप पढ़ रहे हैं, अब उस केस में आपका बोर्ड एग्जाम लिया ही ना जाए, यानी कि ये Controlling का काम किया ही ना जाए, या मैं कहूँ कि बोर्ड एग्जाम चलो ले भी लिया लेकिन उसकी कॉपी चेकिंग होकर रिजल्ट ही ना दिया जाए, तो कैसे पता चलेगा कि क्या कमी रह गई है, किस परफॉर्मेंस पर है, कैसा अचीव कर पाए, पूरे साल क्या किया था, उसका नतीजा क्या निकला और अब आगे जो हमें अपने ग्रेजुएशन की ओर बढ़ना है वो किस बेस पर बढ़ना है, ये सब कुछ नहीं हो पाएगा। क्यों? क्योंकि Controlling काम ही नहीं हुआ, केवल बोर्ड एग्जाम ले लिया और रिजल्ट नहीं दिया, करेक्शन नहीं किया, मार्क्स नहीं पता चले, तो ये चीज क्या है, Controlling, आपने Controlling फंक्शन नहीं पूरा किया, तो इस हिसाब से आपकी लाइफ का तो एक गोल ही अचीव नहीं हो पाएगा। तो उसी तरीके से एक बिजनेस में भी Controlling करते रहना जरूरी है अगर बिजनेस को गोल अचीव करने हैं। कुछ ना कुछ गलतियों को कंपेयर, कुछ ना कुछ परफॉर्मेंस को कंपेयर करना, गलतियों को फाइंड आउट करना, उन्हें सही करना, ये सारा काम लगातार होते रहना चाहिए। नेक्स्ट आते हैं help in judging accuracy of standard. आप कितना अचीव कर पाए हैं स्टैंडर्ड को, यानी कि आपने जो प्लान किया था उस प्लान के अकॉर्डिंग आप कितना चल पाए हैं, वो कितना आपने अचीव किया, ये चीज इंश्योर, ये चीज इंश्योर करना बहुत जरूरी हो जाता है। तो ये चीज क्या है आपका help in judging accuracy of standard. यहाँ पे पहला स्टेप ही है कि आप अपने एक्चुअल परफॉर्मेंस को, जो अभी आपने काम किया उसे कंपेयर करते हैं पुराने परफॉर्मेंस से, स्टैंडर्ड से, अपने गोल से। तो ये चीज क्या हो गया, आपको पता चलता है कि कितना एक्यूरेट आप जा रहे हैं किसी काम को करने में। देन आते हैं help in making efficient use of resources. Controlling की मदद से ही आप ये देख पाते हैं कि आप अपनी रिसोर्सेज को अच्छे से यूज कर रहे हैं या नहीं। फॉर एग्जाम्पल अगर आपके वर्कर्स जो हैं वो क्वालिटी मेंटेन नहीं कर पा रहे हैं, प्रोडक्ट की डिमांड वगैरह नहीं बढ़ पा रही है और लगातार वो फॉल हो रही है, तो उस केस में आप ये फाइंड आउट आराम से कर पाएंगे Controlling फंक्शन से कि गलती कहाँ हो रही है। स्टैंडर्ड गलत दे दिया हमने, हमने अपने वर्कर्स को टारगेट बहुत ज्यादा दे दिया इसलिए वो अपनी प्रोडक्शन अचीव नहीं कर पा रहे हैं, या हमने उन्हें रॉ मटेरियल अच्छी क्वालिटी के नहीं दिए इसलिए वो काम नहीं कर पा रहे। ये सब कैसे पता चलेगा? ये तभी पता चलेगा जब एक ऑर्गेनाइजेशन में Controlling फंक्शन होगा। तो efficient use of resources, resources अच्छे से यूज हो पाती हैं। देन आते हैं help in moving employees motivation. आपके, अ, जो एम्प्लॉयज हैं उनको मोटिवेशन मिलती है Controlling फंक्शन से। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप क्या करते हैं, आप गलतियां फाइंड आउट करके उसे सही करवाते हो। तो इसमें क्या होता है कि आपके जो एम्प्लॉयज हैं वो मोटिवेट हो पाते हैं। अगर उनका स्टैंडर्ड बहुत अच्छा गया है, उनका काम, उनका जो वर्किंग है वो बहुत अच्छी गई है, तो उस केस में Controlling की मदद से ही पता चलता है कि कौन सा एम्प्लॉय अच्छा काम कर रहा है, कौन सा एम्प्लॉय अच्छा काम नहीं कर रहा है या किसे इम्प्रूवमेंट की जरूरत है। तो ये चीज क्या है, कहीं ना कहीं एम्प्लॉय को मोटिवेट करता है आगे और अच्छा अचीव करने के लिए। तो ये हो कैसे पाता है, Controlling से ही, जब आप कंपेयर करते हो कि कहाँ तक टारगेट अचीव हुआ। नेक्स्ट आते हैं help in ensuring order and discipline. एक ऑर्गेनाइजेशन में ऑर्डर और डिसिप्लिन बनाए रखने के लिए भी Controlling जरूरी है। अगर Controlling नहीं करेंगे तो गलती नहीं पता चलेगी, और गलती नहीं पता चलेगी तो एक ऑर्गेनाइजेशन में डिसिप्लिन या ऑर्डर मेंटेन नहीं हो पाएगा। नेक्स्ट आते हैं help in facilitating coordination in action. आपकी ऑर्गेनाइजेशन में जितने भी लोग काम कर रहे हैं उनके बीच कोऑर्डिनेशन इस्टेब्लिश करने में भी Controlling मदद करता है, क्योंकि कहीं ना कहीं Controlling से पता चलता है कि कहाँ पे गड़बड़ी है, कहाँ पे डेविएशन मिस्टेक है, कहाँ पे गलतियां हैं, और फिर उसे सुधारा जाता है। यानी कि कई बार ये देखा जाता है कि मैनेजमेंट की गलती है या एम्प्लॉयज की गलती है या फिर आपके रॉ मटेरियल वगैरह नहीं सही हैं, तो ये सारी गलतियां तभी पता चलती हैं, इनके बीच कोऑर्डिनेशन तभी पता चलता है जब Controlling फंक्शन होता है, यानी आप मिस्टेक्स फाइंड आउट करने पर आते हैं। तो ये चीज, ये हो गई Importance Of Controlling कि क्यों जरूरी है आपके ऑर्गेनाइजेशन में Controlling. अब आते हैं एक ने, एक नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है और बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, वो ये है कि relation between planning and controlling. Planning और Controlling में रिलेशनशिप क्या है। अब अगर आप ध्यान दें तो जब मैंने फीचर्स डिस्कस किए थे तो इसके जो फीचर्स हैं वो काफी कुछ मिलते जुलते हैं आपके प्लानिंग चैप्टर से। अगर प्लानिंग चैप्टर आपने पढ़ा होगा तो आपको याद होगा थोड़ा बहुत, जैसे परवेसिव हमने वहां भी पढ़ा था, कंटिन्यूअस फंक्शन वहां भी था, गोल ओरिएंटेड प्रोसेस भी वहां था, और वहां पे प्लानिंग बोथ बैकवर्ड और फॉरवर्ड लुकिंग भी थी। यानी ये जितने फीचर हैं ये मिलते जुलते हैं आपके प्लानिंग चैप्टर से भी। तो ये क्वेश्चन, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है कि एक Controlling और प्लानिंग में आपस में क्या रिलेशनशिप है, तो वो देख लेते हैं कि अगर हमें Controlling करनी है, अगर हमें ऑर्गेनाइजेशन में Controlling परफॉर्म करनी है तो उसके लिए पहले प्लानिंग होना जरूरी है। हमने कुछ ना कुछ टारगेट प्लान किया होगा, हमने गोल प्लान किया होगा और तब आगे चल के हम Controlling कर पाएंगे। इसको ऐसे समझिए कि यहाँ पे पहला काम comparing actual performance with standard performance, ये पहला काम ही तब हो पाएगा जब आपने कोई स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस बनाया होगा, यानी आपने कोई टारगेट सेट किया होगा, आपने प्लानिंग की होगी, तभी आगे चल के Controlling हो पाएगी। तो ये चीज क्या, इसीलिए दोनों आपस में अटैच हैं। इसी तरीके से आगे की प्लानिंग भी आप तभी कर पाओगे जब आपने पहले ऑर्गेनाइजेशन में Controlling की होगी, यानी कुछ मिस्टेक्स निकली होंगी, उन्हें सुधार के नया प्लान आप तभी बना पाएंगे जब आपको ये पता चला होगा कि हाँ ये ये मिस्टेक पिछले साल थी और इन मिस्टेक्स को अब इस साल रिपीट नहीं होने देना है। तो प्लानिंग भी तभी हो पाएगी जब Controlling पहले होके हटी होगी, यानी कहीं ना कहीं Controlling से रिलेटेड, गलतियों से रिलेटेड कुछ ना कुछ पॉइंट आपके दिमाग में होंगे, उन्हें रख के ही आपने आगे की प्लानिंग की होगी। इसीलिए ये दोनों जो है इनके बीच रिलेशनशिप एस्टैब्लिश है। विदाउट प्लानिंग Controlling नहीं हो सकता और Controlling होने के बाद ही आपका नेक्स्ट प्लान जो है वो बहुत अच्छे से बन सकता है, यानी प्लानिंग उस हिसाब से हो सकती है। तो अगर हम थोड़ा वर्ड्स पे ध्यान दें, planning provide standard which serve as the basis for controlling. आप Controlling तभी कर पाते हैं जब प्लानिंग करने पर आपको कुछ स्टैंडर्ड मिला हो, कुछ टारगेट मिला हो, उस टारगेट को ही कंपेयर किया जाता है Controlling में। दूसरा जाए, planning makes controlling easier and effective. आप Controlling अच्छे से कर पाएंगे जब आपको ये पता होगा कि एक्चुअली स्टैंडर्ड आपका क्या था। तो कहीं ना कहीं प्लानिंग मदद करता है Controlling करने में। इसको ऐसे समझिए कि अगर मैंने आपको एक टेस्ट दिया और मैंने कहा इस टेस्ट को करिए, एक घंटा है आपके पास, तो उस टेस्ट को करने में आप बिल्कुल आप हर एक क्वेश्चन सॉल्व करते हुए ये जानना चाहेंगे कि ये कितने मार्क्स का है। सपोज मैं आपको बताऊं ही नहीं कि मैंने आपको ट्वेंटी मार्क्स का पेपर दिया है, मैंने केवल क्वेश्चन क्वेश्चन दे दिए, कहीं पर आपको मार्क्स नहीं दिखाई दे रहे हैं, तो आप पता ही नहीं लगा पाएंगे कि आपको क्या कितना क्वेश्चन करना है, कितना लिखना है, कितने मार्क्स आने चाहिए, क्या टारगेट रखा है, ये सब आपको कुछ नहीं पता है। उस केस में आपका Controlling का फंक्शन अधूरा रह जाएगा। क्यों? क्योंकि मैंने आपको वहां पे कोई सेट टारगेट तो दिया ही नहीं कि आउट ऑफ ट्वेंटी टेस्ट दिया है मैंने या आउट ऑफ टेन मार्क्स का टेस्ट है। तो इसी तरीके से एक बिजनेस में भी आपने टारगेट नहीं सेट किया तो आगे चल के Controlling करेंगे किसकी, करेक्शन फाइंड कहाँ करेंगे, क्या टारगेट रखेंगे कि हाँ इतना अचीव हुआ प्रोडक्शन या इतना अचीव नहीं हो पाया। तो ये चीज। Then आते हैं कि Controlling करना जरूरी है क्यों प्लानिंग के लिए। तो controlling complete events to conform to plans, या, यानी कि Controlling आपका इसलिए करना जरूरी है ताकि आगे चल के जो प्लान आप कर रहे हैं वो और ज्यादा अच्छे से इफेक्टिव वे में प्लानिंग हो सके। दूसरा ये feedback, feedback from controlling facilitate future planning. आपको Controlling करने से फीडबैक का पता चलता है, आपको अपनी कमियों का पता चलता है और यही कमियां आप नेक्स्ट प्लान में दोबारा नहीं दोहराते हैं। तो इसलिए भी आपका प्लानिंग और Controlling दोनों ही एक दूसरे से रिलेटेड हैं। अब आते हैं हम नेक्स्ट पे, यानी फंक्शंस और Process of Controlling पे। ये लास्ट टॉपिक इस चैप्टर का, चैप्टर छोटा है बट हाँ आपके केस स्टडी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके बोर्ड एग्जाम में अच्छा खासा मार्क्स कैरी करता है और क्वेश्चंस इससे काफी ज्यादा आते हैं, इसलिए चैप्टर छोटा है बट हल्का नहीं है। आते हैं Process of Controlling में। Process of Controlling पहला स्टेप है हमारा सेटिंग परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड, यानी कि टारगेट सेट करना। ठीक, सबसे पहला काम ही है जब Controlling आप करते हैं तो आप एक स्टैंडर्ड तय करते हो, यानी कि जो प्लानिंग में आपने गोल सेट किया है उसको आप अपने सामने रखते हैं। Standard serve as a benchmark which can which an organisation strive to achieve. एक बेंचमार्क, एक टारगेट आप सेट करते हैं जिसकी मदद से आप आगे Controlling कर पाते हैं। तो पहला स्टेप हो गया परफॉर्मेंस को सेट करना।
दूसरा आते हैं perform measurement of actual performance. Actual performance को मेजर करना, यानी हमने कितना टारगेट अचीव किया। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर टारगेट रखा कि 5000 यूनिट बननी है इन अ वीक, एक हफ्ते में 5000 यूनिट प्रोडक्शन होनी है। ये तो हो गया सेटिंग स्टैंडर्ड। आते हैं एक्चुअल परफॉर्मेंस पे, तो performance should be measured in an objective and reliable manner. अब हम परफॉर्मेंस को मेजर कर रहे हैं जिसमें हम ये ध्यान देते हैं कि हमें 5000 यूनिट प्रोड्यूस करने थे एक हफ्ते में, तो एक्चुअली में हमने कितना प्रोड्यूस किया। फॉर एग्जाम्पल हमने प्रोड्यूस किया 3000 यूनिट, 3000 यूनिट हमने प्रोड्यूस किया एक हफ्ते में, तो ये क्या हुआ, ये हमारा एक्चुअल परफॉर्मेंस हुआ। ठीक, ये हम देखते हैं। नेक्स्ट स्टेप हम आते हैं, स्टेप थ्री होता है comparing actual performance with standard performance. दोनों को हम आपस में कंपेयर करते हैं कि 5000 अचीव करना था, 3000 हमने अचीव किया, तो ये क्या हो गया, comparison reveals the deviation between the two. अब जब इन दोनों को हम कंपेयर करेंगे तब हमें पता चलेगा कि नहीं 5000 अचीव करना था और हमने केवल 3000 यूनिट प्रोडक्शन ही किया है। तो ये हो गया आपका थर्ड स्टेप। नेक्स्ट आते हैं फोर्थ स्टेप है एनालाइजिंग डेविएशन, यानी critical point control and management by exception should be kept in mind. Analysing deviation में हम गलतियों को एनालाइज करते हैं। अब यहाँ तो तीसरे स्टेप पे हमें क्या पता चला, हमें तीसरे स्टेप पे पता चला कि 2000 यूनिट जो है वो नहीं अचीव हो पाया। ठीक है, 2000 यूनिट की कमी रह गई, 5000 अचीव करना था, 3000 अचीव हुआ, 2000 नहीं हो पाया। तो क्यों नहीं हो पाया उसका कारण फाइंड आउट हम करते हैं नेक्स्ट स्टेप में, यानी स्टेप फोर में। तो क्यों नहीं हो पाया अचीव, उसमें दो वर्ड आते हैं आपके, क्रिटिकल पॉइंट कंट्रोल और मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन। देखिए गलती यहाँ पे हमें पता चल गया कि क्यों नहीं अचीव हो पाया टारगेट। अब उसका हम रीजन फाइंड आउट करते हैं, यानी एनालाइजिंग डेविएशन। तो गलतियां फाइंड आउट करने में पहला आता है क्रिटिकल पॉइंट कंट्रोल, यानी कि जो आपकी जो भी गलती है जिसकी वजह से टारगेट अचीव नहीं हो पाया, तो वो गलती कैसी है, आपके सुधारने लायक है, आपके कंट्रोल में है या नहीं, उसे हम क्या कहते हैं, क्रिटिकल पॉइंट कंट्रोल। कि जो मिस्टेक्स हैं जिसकी वजह से टारगेट अचीव नहीं हो पाया, वो मिस्टेक्स क्या आपके हाथ में है, उन्हें कंट्रोल करना आपके हाथ में है या नहीं। अगर नहीं है तो आप उसमें कुछ नहीं कर सकते, तब आप कोई और खर्चा वगैरह या कोई और चीज को कम करें जिससे आपका टारगेट अचीव हो, हो पाए। इसको एक एग्जाम्पल से समझिए, जैसे कि यहाँ पे अगर हम देखें तो 2000 टारगेट अचीव नहीं हुआ। अब 2000 टारगेट अचीव नहीं हुआ, इसकी गलती सपोज हम ये लगा लें कि इलेक्ट्रिसिटी फेलर की वजह से नहीं अचीव हो पाया। ठीक है, जनरेटर वगैरह नहीं लगा था, इस वजह से इलेक्ट्रिसिटी पावर सप्लाई प्रॉपर नहीं हो पाई, या आसपास कहीं गवर्नमेंट का कंस्ट्रक्शन चल रहा था तो उस वजह से पावर सप्लाई नहीं आ पाई पूरे हफ्ते ठीक से, तो 2000 यूनिट नहीं प्रोड्यूस हो पाया। अब वो गवर्नमेंट कंस्ट्रक्शन चल रहा था, इस वजह से इलेक्ट्रिसिटी नहीं आई, ये चीज क्या हो गया, ये हमारे बस में नहीं था। ठीक है, तो ये चीज क्या है कि हम उसे कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन उस केस में हम जनरेटर लगा सकते हैं या हम उस इलेक्ट्रिसिटी का कोई और सब्स्टिट्यूट या सोलर पावर वगैरह की मदद से अपने इलेक्ट्रिसिटी वगैरह मेंटेन कर सकते हैं। ये क्या हो गया, क्रिटिकल पॉइंट कंट्रोल, यानी जो खर्चे या जो दिक्कतें आपके कंट्रोल में हैं उसे सुधार लीजिए और जो हमारे कंट्रोल के बाहर हैं उसे बाहर ही रहने दीजिए, उस पर ध्यान ना देकर दूसरी चीजों पे ध्यान देकर, क्रिटिकल पॉइंट्स पे ध्यान देकर हम अपने Controlling सिस्टम को करें, यानी गलतियों को सुधारें। दूसरा है management by exception. Management by exception का मतलब हो गया सपोज ये टारगेट नहीं अचीव हुआ था, अब इस टारगेट के ना अचीव होने का ये कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है, ठीक है, इतना अचीव नहीं हो पाया, कोई दिक्कत नहीं है, उतना बड़ा इशू नहीं है, तो वो मैनेजमेंट के सामने नहीं जाना चाहिए। यानी छोटी मोटी गलतियाँ हैं, लेबर आपस में लड़ने लग गए थे या लेबर्स ने टाइम वेस्ट किया, तो वो चीजें क्या हो गई, वो मैनेजर खुद संभाल सकता है या सुपरवाइजर खुद संभाल सकता है। तो वो चीज क्या है, वो गलती मैनेजमेंट तक नहीं जानी है, उसे क्या किया जाए, खुद ही सुधार दिया जाए, मैनेजमेंट को उसमें इंटरफेयर करने की जरूरत नहीं है। ये हो गया मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन। लेकिन अगर ये हो रहा है कि वर्कर्स बहुत ज्यादा लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, उस केस में क्या है, मैं, पूरा का पूरा लेबर का एक ग्रुप जो है वो स्ट्राइक करने पे सोच रहा है, इस वजह से ये टारगेट अचीव नहीं हो पाया, तो ये क्या है, अब इसमें अब इसमें मैनेजमेंट को इंटरफेयर करने की जरूरत है। सिंपली बात यह है कि अगर छोटी मोटी गलतियाँ हैं तो उसे खुद एक लेवल पे सुधारा जा सकता है, मैनेजमेंट को उसे ध्यान देने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर बिग, बिग मिस्टेक्स हैं तो मैनेजमेंट को उसमें ध्यान देना चाहिए। This is what management by exception. तो ये दो मेन कारण होते हैं, इन्हें हम कहते हैं एनालाइजिंग डेविएशन, यानी गलतियाँ जो हुई हैं तो वो उसको सुधारा कैसे जाए, वो कहलाता है एनालाइजिंग डेविएशन। Then आते हैं टेकिंग करेक्टिव एक्शंस। Then आता है एक सही एक्शन लेना। If deviations are beyond the acceptable limit और area in the important areas, यानी कि सही एक करेक्शन करना। अब जैसे ये गलती निकली, अब इसमें हमने डेविएशन गलतियों को एनालाइज किया, स्टडी किया कि वो मैनेजमेंट के कंट्रोल में है कि हमारे कंट्रोल में है, ये सारी चीजें हमने आइडेंटिफाई की और इसके बाद अब हमने क्या किया, उन गलतियों को सुधारना शुरू कर दिया। ये चीज क्या है, taking corrective action. Taking corrective action के बाद एक और स्टेप आता है फीडबैक का। तो फीडबैक हो जाता है कि लगातार देखते रहना कि दोबारा करेक्शंस अराइज ना हो, दोबारा मिस्टेक्स अराइज ना हो और सही से काम चलता रहे। और उसके बाद फिर से आ जाता है सेटिंग परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड, यानी फिर हम किसी और टारगेट को लेकर उसे अचीव करने में लग जाते हैं। तो ये आपका टोटल कहलाता है Process of Controlling. ठीक, तो ये सारे के सारे प्रोसेस, हेडिंग्स याद होना बहुत जरूरी है। हेडिंग्स याद रहेंगी तो अंदर का कंटेंट याद हो जाएगा, तो हेडिंग्स को अवॉइड नहीं करिएगा, अच्छे से याद करिएगा। और अगेन अगर ये प्रोसेस याद है तो मीनिंग आप Controlling का अपने आप बना सकते हैं, या अगर मीनिंग याद है तो प्रोसेस आराम से याद हो जाएँगे। सो, यहाँ पे हमारा ये टॉपिक खत्म हुआ, ये चैप्टर खत्म हुआ Controlling का। I hope आपको समझ में आया हो कि Controlling क्या है। अगर कहीं कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा, और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक का बटन जरूर क्लिक करें, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पे आपको बिजनेस स्टडी के सारे चैप्टर्स के समरी मैं आपके बोर्ड एग्जाम से पहले प्रोवाइड कराऊंगी, ताकि एक अच्छा सा रिवीजन आपका हो सके। So thank you and have a nice day.